नमस्कार, मैं प्रभाकर द्विवेदी उपस्थित हूं आपके बीच रात्रि की कुछ खास खबरों संग। और खबर की शुरुआत करते हैं सबसे पहले उत्तराखंड के ऊधम सिंह नगर से, जहां से बड़ी खबर आ रही है, कांग्रेस से नहीं हट रहा है मोह भंग। जी हां, यह खबर है उत्तराखंड के जिला ऊधम सिंह नगर के बाजपुर में कैबिनेट मंत्री यशपाल आर्य के साथ कांग्रेस छोड़कर भाजपा में शामिल हुए नेताओं का मोह आज भी कांग्रेस से भंग नहीं हो रहा है। यही कारण है कि कांग्रेस से भाजपा में आए हुए पूर्व दर्जा राज्य मंत्री आज भी भाजपा के कार्यक्रम में मौजूद दिखे। भाजपा कार्यकर्ताओं को कांग्रेसी का बता रहे हैं। बता दें कि बाजपुर में कैबिनेट मंत्री यशपाल आर्य द्वारा धर्मशाला में दिव्यांगों को जरूरी उपकरण बांटने का कार्यक्रम आयोजित किया गया था, जिसमें पूर्व दर्जा राज्य मंत्री हरेंद्र सिंह लाडी भी मौजूद थे, जहां हरेंद्र सिंह लाडी ने भारतीय जनता पार्टी के कार्यक्रम में मौजूद भाजपा कार्यकर्ताओं को कांग्रेसी बता दिया, जिससे साफ प्रतीत होता है कि पूर्व दर्जा राज्य मंत्री हरेंद्र सिंह लाडी का आज भी कांग्रेस से मोह भंग नहीं हो रहा है। वहीं जब इस मामले में कैबिनेट मंत्री यशपाल आर्य से सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि हर व्यक्ति की अपनी विचारधारा है। देखें बाजपुर से मोहम्मद शहीद की ये रिपोर्ट।
क्या सबके अपने विचारधाराएं हैं, जहाँ वो जहाँ हैं वो खुश रहें, हम तो यही कहेंगे, लेकिन उनके और उनके जो पार्टी का उनका अपना आंतरिक मामला है, वो क्या चाहते हैं उसमें मैं कैसे कुछ बोल सकता हूँ।
अगली खबर यूपी के जौनपुर जिले से है, जहां सेवा सप्ताह के अंतिम दिन हुआ है वृक्षारोपण। जी हां, जौनपुर जिले के थाना खेतासराय क्षेत्र अंतर्गत गोधना गांव में शिव मंदिर के प्रांगण में भारत के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी के जन्मदिन के अवसर पर सेवा सप्ताह के अंतिम दिन भाजपा कार्यकर्ताओं द्वारा वृक्षारोपण किया गया, जिसमें क्षेत्रीय मंत्री काशी परिक्षेत्र भाजपा महिला मोर्चा व पूर्वांचल प्रभारी डॉक्टर अंजना श्रीवास्तव, मंडल अध्यक्ष मदन लाल सोनी, मंडल उपाध्यक्ष बलिहारी राजभर, मंडल महामंत्री राम शब्द बिंद, मंडल मंत्री अशोक राजभर आदि तमाम पार्टी पदाधिकारी व कार्यकर्ता मौजूद रहे। देखें खेतासराय से राकेश कुमार शर्मा की रिपोर्ट।
नमस्ते मैडम।
नमस्ते नमस्ते।
क्या नाम है आपका?
डॉक्टर अंजना श्रीवास्तव।
आप भारतीय जनता पार्टी में किस पद पर हैं?
मैं भारतीय जनता पार्टी में क्षेत्रीय मंत्री हूँ, महिला मोर्चा।
अच्छा।
और गभीरन मंडल की प्रभारी भी हूँ।
तो आज ये जो वृक्षारोपण का कार्यक्रम हो रहा है, तो इसमें आप लोग पौधा लगाकर क्या संदेश देना चाह रहे हैं?
हम लोग माननीय प्रधानमंत्री जी के सत्रहवां जन दिवस मना रहे हैं सेवा सप्ताह के रूप में, जिसमें हम लोग मतलब देश की उन्नति के लिए वृक्षारोपण फल वितरण स्वच्छता अभियान, रक्तदान इत्यादि कार्यक्रमों को हम लोग एक अच्छा संदेश देना चाहते हैं देश को कि हम भारतीय जनता पार्टी समाज के लिए कितना काम कर सकती है समाज
तो ये कार्यक्रम कब से चल रहा है?
ये चौदह तारीख से चल रहा है।
अभी आगे कब तक चलेगा?
आज लास्ट दिन है।
आज आखिरी दिन है।
हम्म, एक सप्ताह के लिए था। चौदह तारीख एक सप्ताह पूरा हो गया आज।
आज एक सप्ताह पूरा हो गया। तो आप अपने माध्यम से जौनपुर की जनता को कुछ संदेश देना चाहेंगी?
हाँ एकदम। वृक्ष वृक्षारोपण के माध्यम से मैं ये संदेश देना चाहती हूँ कि वृक्ष लगाना एक जीवन देने के बराबर है। और जिससे कि जनता समझे कि हमारे वृक्ष लगाने से ऑक्सीजन बढ़ेगा और प्रदूषण खत्म होगा और तमाम रोग जैसे कोरोना जैसे वायरस को भी वृक्ष हमारे मारेंगे।
धन्यवाद मैडम।
अगली खबर भी यूपी के जौनपुर जिले से है, जहाँ दर्जनों वाहन का हुआ है चालान। जी हाँ, जिले के खुटहन चौराहे पर प्रभारी निरीक्षक विजय शंकर सिंह के नेतृत्व में आज शाम को पुलिस ने दर्जनों वाहनों का किया है चालान। खुटहन चौराहे पर उप निरीक्षक रमेश कुमार यादव के द्वारा वाहन चेकिंग किया गया, जिनके पास इंश्योरेंस, गाड़ी के कागज, हेलमेट नहीं थे, उनके चालान किए गए हैं। उप निरीक्षक रमेश कुमार यादव ने लोगों से अपील की कि लोग इंश्योरेंस, हेलमेट व तीन सवारी संग ना चलें। चेकिंग अभियान को देखकर वाहन स्वामियों में हड़कंप मच गया है। देखें खुटहन से शिवचंद्र यादव की रिपोर्ट।
विदाउट हेलमेट व तीन लोग सवारी के साथ चालान किया जा रहा है। मैं शिवसेन यादव थाना रिपोर्टर खुटहन जौनपुर उत्तर प्रदेश।
जहां जोरदार बारिश ने बढ़ाया है किसानों की मुसीबत। जी हां, राजस्थान के झालावाड़ जिले के सुनेल थाना क्षेत्र के गांव बोरखेड़ी में तेज हवा के साथ तकरीबन एक घंटे तक हुई मूसलाधार बारिश से किसानों की चिंता बढ़ा दी है। किसानों ने सोयाबीन और उड़द की कटाई शुरू कर दी थी, जो अब वह पूरी तरह से गीली हो चुकी है। किसानों की फसल पहले ही रोगग्रस्त थी, ऊपर से पानी भी मुसीबत बना हुआ है। देखें हेमड़ा से मानसिंह नागर की रिपोर्ट।
थाना क्षेत्र के गाँव बोरखेड़ी में जोरदार बारिश हुई है एवं बारिश के साथ तेज हवा चली है, जिससे किसानों की सारी फसल गीली हो चुकी है एवं उसमें पानी ही पानी हो गया है। इससे किसानों को काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। देखिए रिपोर्ट।
अगली खबर यूपी के जौनपुर जिले से है, जहां से एक दर्दनाक खबर आ रही है, विषधर सांप के काटने से युवती की मौत हुई है। जी हां, ये बड़ी खबर जौनपुर जिले के खुटहन क्षेत्र के बड़नपुर गांव से है। शुक्रवार की रात में नींद में बिस्तर पर सोते समय किसी विषधर के काट लेने से एक युवती की मौत हो गई है। जिला चिकित्सालय से मृत घोषित किए जाने के बाद भी स्वजन उसे जीवित बचा पाने की उम्मीद में शव को लेकर झाड़ फूक के लिए दो दिन का दो दिन तक चक्कर लगाते रहे, इधर उधर भागते रहे। थक हार कर शव घर वापस लाए, जहां से सुतौली घाट पर रो सुतौली घाट पर ले जाकर अंतिम संस्कार किया गया। गांव निवासी गुड़िया विश्वकर्मा 22 पुत्री संतलाल शाम को खाना खाकर छप्पर के नीचे खाट पर बिस्तर लगाकर सो गई। सुबह जब वह देर तक सोती रही तो उसका पिता उसे जगाने के लिए चादर खींचा तो उसका चेहरा एक तरफ झुल गया। आनन फानन में उसे जिला चिकित्सालय ले जाया गया, जहां उसे मृत घोषित कर दिया गया। स्वजन सौ घर लाए तो उसके गले से खून रिस रहा था, जिसे देख वे उसे जीवित समझ फिर से झाड़ फूक को ले गए, लेकिन उसे बचाया नहीं जा सका। देखे खुटहन से शिवसेंद्र यादव की रिपोर्ट।
बड़नपुर गांव में बेहतर सांप काटने से युवती की मौत। मैं शिवसेन यादव, थाना रिपोर्टर खुटहन, जौनपुर, उत्तर प्रदेश।
इस बुलेटिन में खबरें बस यहीं तक। जल्द हाजिर होंगे कुछ खास खबरों संग। कहीं नहीं जाएं, क्योंकि यहाँ होती है हर खबर पर नजर। नमस्कार।